आज डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विग्यान, भौतक विग्यान और जी विग्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउनलोड करें फलन होता है, उद्देश से फलन, उद्देश फलन को हम जैड से लिखते हैं, तो जैड बराबर हम मानते हैं, मालो 4X प्लस 3Y है हमारा, अब हम ये समझते हैं कि रेखिक प्रोग्रामन हैं, तो समझ से रेखिक प्रोग्रामन क्या होती है, यदी घात, यदी चरकी घात, एक है अधिक्तम घात कितनी है एक है तो वो क्या होगा रेखिक होगा अगर यदि चरकी अधिक्तम घात कितनी है कितनी है अगर दो है तो क्या हो जाएगा वो हो जाएगा दे गात हो जाएगा गात कितनी है, दो है, तो वो क्या हो जाएगा, द्वी गात हो जाएगा, ओके, यह हो जाएगा, द्वी गात, अगर चरकी, यदी, चरकी, अधिकतम, अधिकतम, गात, तीन है, तो यह हो जाएगा, त्री गात, त्री गात हो जाएगा, तो चरकी अगर गात एक है कितनी गात एक है गात तो यह को जाएगा रेखेक हो जाएगा अगर दो है तो दी गात हो जाएगा अगर तीन है तो त्री गात हो जाएगा और हमसे पूछा गया है कि रेखिक प्रोग्राम है अब इस समस्या देख लेते हैं इसकी जो प्रोग्राम हमें solve करने होते हैं विवरोद दिये होते हैं वो होते हैं महलें 2x plus 3y less take equal to 5 है 6x plus 2y get them equal to 10 है तो ऐसी हमें समझे दिये तो तो यहाँ पर 4 कौन से हैं x तथा y 4 है ओके तो इनकी अधिकतम घात कितनी है x और y की 1 है तो यह क्या हो जाएगा कि यह हो जाएगे रेखिक हो जाएगी हमारा फलन भी किसमें है देखो फलन भी हमारा है रेखिक, फलन भी, उद्देश फलन होता है, वो भी क्या होता है, रेखिक में होता है, राइट, और हमारा जो ये समीकन दे रखे हैं होते हैं, ये भी किसमें होते हैं, रेखिक में होते हैं, ओके, तो हम क्या देंगे, हमारा कौन सा ओप्सन करेक्ट हो जाएगा, फिर प्रोग्रामन समस्या में उद्देश फलन व्यवरोद तथा शर सभी रेखिक होते हैं क्या होते हैं सभी रेखिक होते हैं तो ओप्सन कॉन सा करेक्ट हो जाएगा हमारा ए ओप्सन सई हो जाएगा उत्तर आसा करता हूँ दोस्तो समझाय होगा धन्यवाद